दोस्तों नमस्कार, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ration card धारकों के लिए नया नियम जारी। सरकार ने राशन कार्ड धारकों के लिए एक नया नियम जारी किया है। क्या है नया नियम और उसे कैसे करना है, जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल कर ले ऐसे ही रिलेटिव खबरों के लिए। जैसा कि दोस्तों आप सभी को बता दें कि सरकार ने राशन कार्ड धारकों के लिए एक नया नियम जारी किया है। इस नए नियम के अनुसार अब सभी लोगों को फिर से राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक करना होगा, तभी राशन कार्ड मिलेगा। अगर आप अपने राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक नहीं करेंगे तो आपका राशन कार्ड रद्द हो सकता है। यह नियम पूरे देश के सभी राज्यों के लिए ज़रूरी है। आप सभी को बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से अपने राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक कर सकते हैं। भारत सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा जारी किए जाने वाले राशन कार्ड एक फैमिली डॉक्यूमेंट्स है जो भारत के प्रत्येक राज्य के पात्र एवं गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को जारी किया जाता है। इसमें परिवार के सभी सदस्यों व उनकी उनकी मुखिया से संबंधित आदि का लेखा जोखा रिकॉर्ड किया जाता है। सरकार के तरफ से गरीब परिवारों को उनकी गरीबी के अनुसार दो या तीन श्रेणियों में बांटकर उनको अलग अलग तरह का राशन कार्ड जारी किया जाता है, जिससे उनको श्रेणी के हिसाब से जारी किए गए हैं। राशन कार्ड पर मिलने वाले लाभ प्रत्येक माह सरकार के तरफ से प्राप्त होते हैं। अगर आप एक राशन कार्ड धारक हैं तो आप सभी राशन कार्ड धारकों को बता दें कि अगर आपके राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक है तो देश के कोई भी राज्य में राशन प्राप्त कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त दिसंबर दो हज़ार तेईस तक mukt ration प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन बहुत से लोगों को राशन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करने का प्रक्रिया नहीं पता होता है, जिसकी वजह से कई दिनों तक चक्कर लगाते हैं। इसी के देखते हुए सरकार ने वेबसाइट को शुरू किया है, जिसमें अभी लोग घर बैठे राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक कर सकते हैं। सबसे पहले आप सभी को इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद आपके सामने इसका होम पेज खुलकर आ जाएगा। होम पेज पर आपको वहां पर special service section link Aadhaar with ration card का ऑप्शन मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने नया पेज खुलकर आ जाएगा, जिसमें आपको राशन कार्ड कैटेगरी को चुनना है। इसके बाद राशन कार्ड संख्या भरकर सर्च बटन को सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद आपके राशन कार्ड का पूरा विवरण खुलकर आ जाएगा, जिसमें आपको link Aadhaar and mobile number के ऑप्शन को चुनना है। इसके बाद राशन कार्ड धारक के आधार नंबर पर सेंड ओटीपी के ओटीपी के ऑप्शन को सेलेक्ट करने पर आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, जिस केवाईसी बटन को सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपके आधार कार्ड का पूरा विवरण खुल जाएगा, जिसमें राशन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करने के लिए वेरिफिकेशन सेव बटन को सेलेक्ट करना है। इस प्रकार से आप घर बैठे अपने राशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक करा सकते हैं।